अग्थू, क्या है ये, क्या उबाल कर लाई है क्या, इतना गरम पानी जी वो इतनी गरमी पढ़ रही है न, तो इसलिए पानी रखे रखे गरम हो गया क्यों, वो जो मिट्टी का घड़ा था अपने घ़र में, उसे अपने माई के दिया ही क्या सिर्फ घड़ा होने से क्या होता है बेटा, उसमें नियम से पानी भी भर कर रखना होता है और इस सालसन से कहां हो सकेगा इतना बड़ा काम, तू ठहर जा बेटा, मैं अभी भर देती हूँ माजी वो घड़ा नहीं है हैं नहीं है का क्या मतलब कहा गया वो क्या सच में दे आई अपने माई के माजी वो कल पडोस के बच्चे जब यहां खेलने आये थे तो उनी से तूट गया था वो हे भगवान अब बताओ एक ही तो गरा था घर में सारी गर्मिया उसी के सहारे तो कटती थी वो भी तुड़वा दिया इसने लेकिन मेरी एक बास समझ में नहीं आती ये पडोस के बच्चे हमारे घर में खेलने क्यों आते हैं इनके अपने घर भी तो है, वहां क्यों नहीं खेलते और हमारे घर में तो कोई बच्चा भी नहीं है जो उसके साथ खेलने आते हो हाई बेटा यही तो रोना है तेरे बाबुजी और मेरे तो कान तरस गए बच्चे की किलकारी सुनने को लेकिन जब नसी भी फूटे हो तो करें भी तो क्या बेटा मैं ही बुला लेती हूँ उन बच्चों को उन्हें देखके ही मन बहलाना पड़ता है अब तो इतना कहकर सुनन्दा की साथ प्रेमलता अपना सिर पकड़ कर बैठ जाती है केशव उसके पास जाता है और कहता है माम तुम परिशान मत हो अब तुम ही बताओ क्या करूँ मैं कितने डॉक्टर कितने वैद सब को तो दिखा दिया इसे लगता है मेरी किसमत में आलाद का सुख है ही नहीं नहीं ऐसा मत बोल बेटा देख मैंने तुझे पहले भी कई बार समझाया अब फिर से कह रही हूँ ये करम जली तो तुझे बच्चा दे नहीं सकेगी बेटा ये बांच है बांच मेरी मान तो तुझे दूसरी शादी कर ले वो मेरी सहेली है न कांता वो तो आज भी अपनी बेटी हमें देने को तैयार है माजी ये ये आप क्या कह रही है मेरे होते हुए ये दूसरी शादी कैसे कर सकते है मैं ऐसा नहीं होने दूँगी ये ये गलत है सुनन्दा की बात सुनकर केशो फॉरण अपनी जगह से उठता है और सुनन्दा के गाल पर एक जोड़दार तमाचा जड़ देता है तेरी इतनी हिम्मत कि तू मा से उची आवाज में बात करे गलती मेरी ही है मुझे मा की बात पहले ही मान लेनी चाहिए थी मा तुम कांता मौसी से बात कर लो मैं तैयार हूँ शादी के लिए अब बस बहुत हो गया इस मनोश की शकल और नहीं देखनी मुझे भी नहीं ऐसा मत कीजे मुझे मत छोड़िये मैं कहा जाऊंगी कहीं भी जा पर हमारा पीछा छोड़ समझी ना चल अभी क्या भी निकल मेरे घर से और सुन अगर दुबारा दिग गई न यहां तो तुझे जिन्दा गार देगा मेरा बेटा याद रखना केशोव और उसकी मा प्रेम रता सुनन्दा को धक्के मार कर घर से बाहर निकाल देते है सुनन्दा अपने माई के जाने के बारे में सोचती है लेकिन वो जानती थी कि वहां भी उसे कोई नहीं अपनाएगा सुनन्दा अकेली रोती हुई चली जा रही थी अचानक उसे मातारानी का मंदर दिखाई दिया मंदर को देखकर उसे याद आया कल से तो मातारानी के नवरात्रे शुरू हो रहे है मैं घर पर होती तो खुब अच्छे से मातारानी का श्रिंगार करती लेकिन अब, अब क्या होगा ये सोचकर सुनन्दा रोने लगती है वही पास में मंदर के पंडित जी खड़े थे वो सुनन्दा को जानते थे क्योंकि नवरात्री पर हर रोज वो इसी मंदर में मातारानी की पूजा करने आया करती थी सुनन्दा को रोते देख कर पंडित जी उसके पास आये और उससे बोले बेटी तुम, तुम रो क्यों रही हो क्या बात है सुनन्दा पंडित जी को सारी बात बताती है फिर पंडित जूद से कहते हैं और तुमसे अच्छा मातारानी का श्रिंगार तो कोई कर ही नहीं सकता पंडित जी की बातों ने जैसे सुननदा को जीने की वज़ा दे दी थी अब मंदिर का आंगन ही उसका घर बन गया उसने पूरी श्रद्धा से नवरात्री के व्रत रखे और पूरे मन से हर रोज मातारानी का श्रिंगार करने लगी पंडित जी मंदिर में आये चड़ावे में से कुछ पैसे और पेट भरने लायक प्रसाद उसे दे दिया करते थे इस तरह सुननदा अपना गुजारा करने लगी वो सुबह जल्दी उठकर पूरा मंदिर साफ करती और फिर मातारानी का श्रिंगार करने के बाद सारा दिन मंदिर के आंगन में ही मातारानी के भजन कीर्थन करती मंदर में जो भी आता उसके भजन सुनकर माता की भक्ती में खो जाता तुमको निश्दिन ध्यावत हरी ब्रह्मा शिवजी ओम जै अंबे गौरी जै अंबे गौरी मैया जै शामा गौरी तुमको निश्दिन ध्यावत हरी ब्रह्मा शिवजी ओम जै अंबे गौरी फिर कुछ दिनों के बाद अरे अरे ये ग्या कर रहे हो सुनन्दा दीदी कल नव मी है तो कन्या पूजन की तयारी कर रहे हूँ आप अपनी बेटी माला को समय से भेज देना कल सुबा यही मंदिर के आंगन में ही कन्या पूजन होगा वो सब तो ठीक है पर ये बताओ कन्या पूजन तुम करोगी क्या और माता रानी का प्रसाद वो भी तुम ही बनाओगी क्या हाँ दीदी वैसे तो हर साल पंडित जी थलवाई को बुलवाते थे लेकिन इस बार मैंने ही उनसे मना कर दिया अब जब मैं हूँ यहाँ तो मैं अपने हाथों से माता रानी का भोग बनाओगी अच्छा दीदी आप पूजा करो मैं चलती हूँ कल के लिए बहुत से तैयारियां करनी है सुनन्दा वहां से चली गई और जो महला उससे बात कर रही थी वो मंदिर के अंदर आ गई सुनन्दा से बात करने के बाद से ही उसके चेहरे के हाव भाव कुछ अलग से थे मंदिर में उसे जैसे ही पंडित जी दिखाए दिये तो वो फॉरण उनके पास गई और बोली पंडित जी ये क्या हो रहा है यहाँ वो भी आपके होते हुए क्या हुआ बेटी क्या हो रहा है यहाँ देखिए मंदिर की साफ सफाई तक तो ठीक था वो सुननदा मातारानी का श्रिंगार करने लगी तो भी हमने कुछ नहीं कहा लेकिन अब अब वो कन्या पूजन भी करेगी और प्रसाद भी उसी के हाथों से बनेगा क्या ये तो बहुत गलत हो जाएगा पंडित जी क्यों ये सब अगर पंडित जी ऐसे अंजान क्यों बन रहे हैं सारा गाउं जानता है वो एक बांज है बांज तभी तो उसके पती ने छोड़ दिया उसे सुना है वो तो अब दूसरी शादी भी करने वाला है तो आप ही बताइए जिस औरत पर इतना बड़ा लंचन लगा हो तो उसके हाथों से कन्या पूजन करवाना और प्रसाद बनवाना क्या ठीक है देखिए पंडित जी अगर वो ये सब करेगी तो मैं तो अपनी माला को नहीं बेजूँगी यहां कन्या पूजन के लिए फिर आप देख लेना इतना केकर वो महला वहां से चली गई पंडित जी मुस्कुरा रहे थे तभी उन्हें किसी के रोने की आवाज सुनाई दी वो सुननदा थी जो पास ही खड़ी थी और सब कुछ सुन चुकी थी पंडित जी उसे कुछ समझा पाते उससे पहले ही वो रोती हुई मातारानी की मूर्ती के पास गई और रोते हुए बोली मा ये कब तक सैना होगा मुझे घर परिवार सब छूट गया अब आपका साथ भी चोड़ना होगा क्या नहीं मा इससे अच्छा तो मैं मरी जाओ वही अच्छा रहेगा नहीं बेटी इतनी जल्दी हिम्मत मत हारो तो मातारानी की शरण में हो मुझे पून विश्वास है कि वो तुम्हारे दुख का निवारण अवश्य करेंगी अभी ऐसा करो कल के प्रसाद और मातारानी के शरंगार के लिए जो कुछ चाहिए वो सब जाकर ले आओ बाजार से लो ये पैसे भी रख लो लेकिन पंडिची मैं नहीं नहीं आप किसी और से करवा लीजे सब कुछ नहीं बेटी पूरे नवरात्रे तुमने मातारानी की सेवा की है तो नवमी पर तुम्हारा यदिकर मैं तुमसे कैसे चिन सकता हूँ तुम कुछ मत सोचो और बाजार से जाकर ये समान ले आओ बाकी सब मातारानी पर छोड़ दो ठीक है पंडिची की बात मानकर सुरंदा उनसे पैसे लेकर बाजार की तरफ चल देती है वो बाजार पहुँचने ही वाली थी कि अचानक एक जगह उसे कुछ लोगों की भीर दिखाई थी उसने पास जाकर देखा तो वहाँ एक कार का भयंकर एकसिडेंट हो रखा था वही पास में ही एक छोटी सी बच्ची जोर जोर से रो रही थी कोई उस बच्ची की मदद के लिए आगे नहीं आ रहा था सुननदा ने जैसे ही ये सब देखा तो उसने फॉरण उस बच्ची को गोद में उठा दिया फिर उसने बच्ची के माबाप की तरफ देखा जिनकी मौत हो चुकी थी सुननदा ने फॉरण उस बच्ची को गले से लगा लिया और रोने लगी लिकिन इस बार उसके आंस्वों में खुशी भी झलक रही थी क्यूंकि वो समझ गई थी कि माता रानी ने उसे अपना आशिरवात दे दिया है साथ ही जीने की वज़ा भी